इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं मैरिज सर्टिफिकेट के बारे में। जी हाँ, कि इंडिया के मोस्ट ऑफ the state के अंदर marriage certificate कैसे बनता है, क्या बेनिफिट्स होते हैं, कैसे आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए होगा। इवन गवर्नमेंट ने रिसेंटली जो है एक Service Plus करके वेबसाइट है, उसके साथ में मोस्टली यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने इंटीग्रेट कर रखा है मैरिज सर्टिफिकेट को, तो उस सर्विस को भी आप कैसे यूज़ में ले सकते हो। तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस, डायरेक्टली यहाँ पे मैं Service Plus की वेबसाइट के ऊपर जाने से पहले पहले मैं आप लोगों को कुछ बेसिक्स बताना चाहूंगा। पहले अगर मैं हम लोग बात करें कि मैरिज सर्टिफिकेट आखिर होता क्या है, तो ये गवर्नमेंट का एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जहाँ पे सिंपली प्रूफ होता है कि दो लोगों ने यहाँ पे शादी की है। हमारे इंडिया के अंदर मेजरली दो एक्ट होते हैं, एक होता है हमारा हिंदू मैरिज एक्ट 1955, एक है स्पेशल मैरिज एक्ट 1954। बाकी 2006 से सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जो भी शादियां होती हैं उन सभी को जो है रजिस्टर करना मैंडेटरी कर दिया है, ताकि जितने भी वुमेन्स हैं उनके राइट्स को सेफगार्ड किया जा सके। अब देखिएगा इस अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूं कि मैरिज सर्टिफिकेट का आखिर प्रैक्टिकल के अंदर क्या-क्या बेनिफिट होता है, तो पहली चीज़ तो ये कि शादी के बाद में अगर आपको अपनी वाइफ का सरनेम वगैरह के अंदर चेंज कराना है या कोई भी डॉक्यूमेंट चेंज कराना है तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसके अलावा अगर नया बैंक अकाउंट भी खुलवाना है पोस्ट वेडिंग तो उसके अंदर हेल्पफुल रहता है। पासपोर्ट हो गया, वीज़ा की प्रोसेसिंग वगैरह हो गई, इवन इंश्योरेंस के बेनिफिट्स लेने हैं आफ्टर the death तो उसमें भी काम करता है। प्लस डिवोर्स के टाइम पे, एलिमनी के टाइम पे, कस्टडी लेने के टाइम पे, कई जगह पे आपको एक मैरिज का सर्टिफिकेट यहाँ पे लगाना पड़ता है। अब देखिएगा इस बात करते हैं कि क्या क्या यार डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए होंगे। तो मेजरली देखिए अगर मैं सारे स्टेट्स की बात करूँ इंडिया के अंदर कॉमनली डॉक्यूमेंट्स चलते हैं, चार टाइप के डॉक्यूमेंट्स लगते हैं आपके। एक तो आपका मैरिज प्रूफ हो गया जिसमें वेडिंग, वेडिंग का आपका इनविटेशन कार्ड वगैरह हो गया। अगर मंदिर में शादी की है तो टेम्पल मैरिज की रिसिप्ट वगैरह हो गई, या कोई भी टाइप का प्रूफ हो गया जहाँ पे आप साबित कर सको कि एक्चुअल के अंदर आपने शादी की है, फोटोग्राफ्स वगैरह भी चल जाते हैं। इसके अलावा आइडेंटिटी और एड्रेस प्रूफ के अंदर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह हो गया, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट वगैरह हो गया। इसके अलावा एज प्रूफ भी देना पड़ता है जिसके अंदर बेस्ट है आपका बर्थ सर्टिफिकेट, या फिर अगर स्कूल से या फिर कॉलेज का सर्टिफिकेट जैसे टेंथ की मार्कशीट वगैरह के अंदर, वो भी आपका यहाँ पे एज ए एज प्रूफ काम चल जाता है। इसके अलावा इस यहाँ पे आपको देने पड़ते हैं विटनेस। जी हाँ, तो यहाँ पे कई स्टेट के अंदर तीन विटनेस का प्रावधान है, कई स्टेट के अंदर दो से भी काम चल जाता है। तो यहाँ पे आपको विटनेस के आइडेंटिटी प्रूफ वगैरह लगाने पड़ेंगे। पंडित जी के भी यहाँ पे साइन चाहिए होते हैं जो भी एप्लीकेशन फॉर्म होता है उसके ऊपर, प्लस दो विटनेस के आइडेंटिटी प्रूफ वगैरह लगते हैं। अब इस बात करते हैं कि कॉमनली क्या प्रोसेस रहता है हमारे इंडिया के अंदर। तो देखिए एक तो ऑनलाइन पोर्टल यहाँ पे लॉन्च कर रखा है रेस्पेक्टिव जितने भी स्टेट्स हैं उन सभी ने, आ, कुछ का यहाँ पे ऑनलाइन प्रोसेस है, कुछ का ऑफलाइन प्रोसेस है। तो वहाँ पे सिंपली तरीके से आपको अपनी एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ती है और उसके बाद में जो भी मैरिज जो डिपार्टमेंट या जो ऑफिस होता है, बेसिकली रजिस्ट्रार ऑफिस होता है, वहाँ पे आपको सिंपली अपॉइंटमेंट मिलती है एक पर्टिकुलर डेट को। तो वहाँ पे उस दिन आपको जाना पड़ता है, सारे डॉक्यूमेंट्स और विटनेस के साथ में आपको सारी चीज़ें वेरीफाई करानी पड़ती है, उसके बाद में जाके आपका मैरिज सर्टिफिकेट जो है इशू होता है। चलिए गाइस बात करते हैं कि यार अप्लाई कैसे करना है। तो जैसे मैंने बताया कि Service Plus के साथ में काफी सारे स्टेट ने यहाँ पे अपना इंटीग्रेशन वगैरह कर रखा है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इस साइट के ऊपर जाकर जो है रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ पे आप अपना फुल नेम, ईमेल आईडी वगैरह हो गई, मोबाइल नंबर वगैरह हो गया, आप अपना पासवर्ड सेट करके अपना स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करके अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। जैसे गाइस आपका अकाउंट यहाँ पे बन जाता है, इसके अंदर आप सिंपली यहाँ पे लॉगिन कीजिए। अब यहाँ पे आपको एक सेक्शन मिल जाएगा अप्लाई फॉर the services का। जी हाँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज। तो जैसे ने बताया कि यहाँ पे आपको सारे स्टेट का नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं मान लीजिए मध्य प्रदेश का यहाँ पे सर्च करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे सिंपली मध्य प्रदेश सर्च कर लिया। अब यहाँ पे सर्च बार में सिंपली आपको टाइप करना है मैरिज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी स्टेट का यहाँ पे अवेलेबल होगा ऑटोमेटिकली आपको बता देगा। यहाँ पे सिंपली तरीके से आप क्लिक करेंगे तो पूरी मैरिज एप्लीकेशन की जो है यहाँ पे फॉर्म वगैरह ओपन हो जाता है। इसी तरह से मान लीजिए मुझे दूसरे स्टेट एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मुझे झारखंड का यहाँ पे सर्च करना है और जैसे यहाँ पे मैं मैरिज लिखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ये सर्विस यहाँ पे अवेलेबल कराई जाती है। तो गाइस इस तरह से आपका जो भी स्टेट होगा यार उसके अंदर आपको जो है सर्च करना पड़ेगा। जैसे मैंने बताया कि सारे स्टेट्स, जैसे कुछ स्टेट ने जो है अपनी पर्टिकुलर कुछ सर्विसेज यहाँ पे अलाइन कर रखी है और कुछ स्टेट ने यहाँ पे नहीं भी कर रखी। तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, अगर मैं नंबर वाइज चलूँ तो अंडमान ने यहाँ पे कर रखी है, आंध्र प्रदेश की नहीं मिलेगी, अरुणाचल प्रदेश की यहाँ पे आपको मिल जाएगी, आसाम की बात करूँ तो नहीं मिलेगी, चंडीगढ़ भी नहीं मिलने वाला, गुजरात भी नहीं मिलने वाला, हिमाचल हो गया, फिर झारखंड हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, केरला वगैरह हो गया, इसके अलावा लद्दाख आप देख सकते हो, लक्षद्वीप देख सकते हो। और ये यार ये टाइम टू टाइम ना अपडेट भी होता रहता है। तो मैं तो आपको ये रिकमेंड करूंगा लॉगिन करके प्लीज़ अपने स्टेट का यहाँ पे जो है ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। अब गाइस इस फॉर्म के अंदर कुछ नहीं होता है, आपको अपनी जो है बेसिक सी डिटेल्स भरनी पड़ती है, डेट ऑफ the marriage वगैरह हो गया, आपका वार्ड नंबर वगैरह, आपका स्टेट वगैरह, डिस्ट्रिक्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको फिलअप करनी पड़ती है। ग्रूम की डिटेल्स हो गई, ब्राइड की डिटेल्स हो गई, विटनेस की इन्फॉर्मेशन वगैरह हो गई, इसके अलावा एप्लीकेंट की इन्फॉर्मेशन वगैरह हो गई। तो ये सारी चीज़ें फिलअप करके आपको सिंपली तरीके से एप्लीकेशन को सबमिट करना होता है। और जैसे मैंने बताया था कि इस Service Plus वेबसाइट के थ्रू आप किसी भी स्टेट के मैरिज ऑफिस के अंदर यहाँ पे सिंपली अपॉइंटमेंट वगैरह बुक कर सकते हो। गाइस बात करते हैं यार उन स्टेट की जहां पे मान लीजिए जिन्होंने Service Plus के साथ इंटीग्रेशन नहीं कर रखा है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं Maharashtra की बात करूं तो उनका अलग से ही पूरा एक सेपरेट पोर्टल है I G Maharashtra dot G O V dot in करके, तो इसके ऊपर आप लॉगिन कर सकते हैं। और इन्होंने नया ही पोर्टल पूरा रिवैम्प कर रखा है, तो यहाँ पे आप पूरा प्रोसेस दे सकते हैं। आपको स्पेशल मैरिज एक्ट का सेक्शन मिल जाएगा, फीस कितने लगने वाली है प्रॉपर तरीके से उन्होंने बता रखा है, प्रोसेस पूरा बता रखा है कि यहाँ पे आपको एक अपना अकाउंट जो है क्रिएट करना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा, फिर उसके बाद में आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे जो है इंसर्ट वगैरह करनी पड़ेगी। प्लस प्रॉपर इन्होंने मॉड्यूल्स वगैरह जो है प्रॉपर तरीके से बना रखे हैं कि यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगने वाले, प्रॉपर तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है। इसके अलावा देखिए आप यहाँ पे फीस भी देख सकते हैं कि फीस भी इन्होंने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बता रखी है। और प्लस यहाँ पे आपको ये लाइव स्टेटस भी बताता है कि मैंने एक पर्टिकुलर मान लीजिए सतारा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया तो उसके अंदर किसकी कितनी अपॉइंटमेंट वगैरह थी, तो ये सारी चीजें मेरे को यहाँ पे स्क्रीन के सामने दिखाता है। इसी तरह से गाइस जैसे अगर मान लीजिए मैं UP की यहाँ पे बात करूँ तो UP का अलग से खुद का उनका पोर्टल है यहाँ पे I G R S U P dot G O V dot in करके, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली अप्लाई वगैरह कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया था कि सभी पोर्टल के अंदर सेम कहानी है, एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन भरवा देगा, लेकिन यहाँ पे अपॉइंटमेंट आपको लेनी पड़ती है और उसके बाद में फिजिकली आपको जाना पड़ता है मैरिज ऑफिस रजिस्ट्रार पे और वहाँ पे अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको जो है सबमिट करा के उनको वैलिड कराना पड़ता है। ऐसे गाइस अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो ई डिस्ट्रिक्ट दिल्ली की वेबसाइट है, वहां से भी आपको जो है मैरिज रजिस्ट्रेशन की सर्विस यहाँ पे ऑनलाइन मिल जाएगी। तो गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ the marriage यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ the revenue के अंदर सिंपली तरीके से अवेलेबल है और टाइमलाइन वगैरह भी यहाँ पे लिखी हुई है। तो गाइस इसी तरह आपको वेरियस स्टेट का यहाँ पे सिंपली सर्च मारना है। मोस्टली जिन स्टेट का यहाँ पे आपको Service Plus के ऊपर नहीं मिलता है उन स्टेट ने अपने यहाँ पे खुद की वेबसाइट वगैरह बना रखी है और सभी का यहाँ पे सिंपली तरीके से कॉमन प्रोसीजर होता है। इवन गाइस जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट भी होता है वो सभी जगह ऑल ओवर the state यहाँ पे सेम रहने वाला है, यानी मैरिज की डिटेल्स हो गई, ग्रूम की डिटेल्स हो गई, ब्राइड की डिटेल्स हो गई। इवन अगर आप Maharashtra के भी एप्लीकेशन देखोगे तो वहाँ पे भी आपको ग्रूम की डिटेल्स, ब्राइड की डिटेल्स, विटनेस की डिटेल्स, तो ये सारी डिटेल्स आपको जो है कॉमनली हर जगह पे यहाँ पे मिल जाने वाली है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. इन सारे स्टेट्स की मोस्टली लिंक्स और यहाँ पे Service Plus की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है। बाकी अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। प्लस अगर आप एक लीगल एक्सपर्ट के थ्रू यहाँ पे कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं अपने मैरिज सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग, तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Thank you guys, thank you very much.